हेलो गाइस, मेरा नाम है फैज़ल खान और आप सबका स्वागत है Geokhan यूट्यूब चैनल पे। आज है हमारा Oceanography lecture 17 and in today's video we will discuss ekman spiral and ekman transport. उससे पहले मैं आपको कुछ बेसिक चीज़ें रिकॉल करवा देता हूँ, अदरवाइज ये टॉपिक समझना थोड़ा आपके लिए मुश्किल हो जाएगा। ठीक है, अपन ने एयर प्रेशर देखा था, एयर प्रेशर के बेसिस पे low pressure high pressure define किया था। उसके बाद में हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ अपने एयर का मूवमेंट देखा था। उस ये मूविंग एयर को अपन ने बोला था विंड, और ये विंड के अपने को ग्लोबल पैटर्न मिलते हैं आपके डिफरेंट रेंजेस ऑफ लेटीट्यूड्स में। 0 से 30 डिग्री में आपको ट्रेड विंड्स, उसके बाद में प्रिवेलिंग वेस्टर्लीज और उसके बाद में पोलर ईस्टर्लीज। फिर अपन ने ये देखा था कि due to the rotation of the earth, due to the rotation of the earth आपकी मूविंग ऑब्जेक्ट्स हैं वो एक डिफ्लेक्शन एक्सपीरियंस करते हैं। जिस रास्ते से वो जा रहे होते हैं, जिस डायरेक्शन में वो जाने की कोशिश कर रहे होते हैं, उसके परपेंडिकुलर एक फोर्स उनको एक्सपीरियंस होता है और उसके वजह से वो क्या होता है, अपने इंटेंडेड पाथ से या तो राइट हैंड साइड की तरफ डेविएट होंगे या लेफ्ट हैंड साइड के तरफ डेविएट होंगे, डिपेंडिंग ऑन कि ये कौन से हेमिस्फीयर में है। ठीक है, नदर्न हेमिस्फीयर में थे तो राइट हैंड साइड की तरफ डेविएट हो रहे थे और सदर्न हेमिस्फीयर में थे तो लेफ्ट हैंड साइड की तरफ डेविएट हो रहे थे। और ये एग्जैक्टली होता कैसे है, क्या मैग्नीट्यूड रहता है, ये सब कुछ मैं डिस्कस कर चुका हूँ कोरियोलिस फोर्स वाले लेक्चर में। आई थिंक लेक्चर नंबर 13 या 14 है। ठीक है, वो आप देख लेना अगर देखना हो तो। अब हुआ क्या कि ये ekman transport और ekman spiral से पहले एक नैनसेन करके एक एक्सप्लोरर थे, नॉर-, नॉर्वेजियन एक्सप्लोरर थे। उन्होंने ऑब्जर्व किया, एक फिनोमिना ऑब्जर्व किया। ऑब्जर्व क्या किया, वो अपनी नाव से जा रहे थे तो जाते जाते उन्होंने देखा कि एक आइसबर्ग है वो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में जा रहा है। आइसबर्ग तो समझ गए ना कि ग्लेशियर का एक टुक-, टूटा हुआ टुकड़ा जो मूव कर रहा हो। ठीक है, तो उन्होंने अब आइस ग्लेशियर का टुकड़ा आइसबर्ग है, जा रहा है, जाने दो, उसके क्या दिक्कत है। लेकिन उसका ऑब्जर्वेशन क्या था कि जिस डायरेक्शन में विंड ब्लो कर रही है ना, उस डायरेक्शन में वो आइसबर्ग मूवमेंट नहीं दिखा रहा है। मतलब मान लो कि इस डायरेक्शन में विंड जा रही है तो इस डायरेक्शन से राइट हैंड साइड की तरफ 20 से 40 डिग्री एंगल बनाते हुए वो आइसबर्ग है वो मूव कर रहा था। जैसे आप देख सकते हैं इसमें कि ये अपना wind direction है, ठीक है, ये जो ग्रीन कलर से एरो दिखा रखा है मैंने, इसमें रेड भी कर रखा है, और ये ब्लैक कलर वाला है, ये मेरा आइसबर्ग इस डायरेक्शन में जा रहा है। तो दोनों के बीच में करीब करीब 20 से 40 डिग्री के एंगल उन्होंने ऑब्जर्व किए। ठीक है, अब इनका मामला ये था कि यार जब विंड ब्लो कर रही है, surface currents are generated due to the drag force of the wind, तो जो आइसबर्ग मूव कर रहा है वो विंड के पैरेलल मूव क्यों नहीं कर रहा है, वो विंड से एंगल बनाते हुए क्यों जा रहा है, ये इनका ऑब्जर्वेशन था। ठीक है, और यहाँ पे एक फंडामेंटल फोर्स अपन डिस्कस करेंगे, वो है अपना कोरियोलिस फोर्स। याद आ गया ना कि कोरियोलिस फोर्स किसके ऊपर काम कर रहा था, कैसे काम कर रहा था, कि कोई भी रोटेटिंग सिस्टम में कोई ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है तो उस मूविंग ऑब्जेक्ट के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में एक कोरियोलिस फोर्स लगेगा, ठीक है, और उसकी वजह से इंटेंडेड पाथ है वो क्या करेगा, जो इंटेंडेड पाथ है उससे थोड़ा सा डेविएट हो जाएगा राइट साइड में या लेफ्ट साइड में इन दी नदर्न हेमिस्फीयर और सदर्न हेमिस्फीयर रेस्पेक्टिवली जो भी बात करेंगे। ये ऑब्जर्वेशन था कि भाई wind generated oceanic surface current से जो वाटर का ट्रांसपोर्ट हो रहा है वो wind direction में नहीं होकर के एक पर्टिकुलर एंगल पे हो रहा है। जैसे कि इस डायग्राम में आपको दिख रहा होगा कि जो नेट ट्रांसपोर्ट हो रहा है वाटर का वो wind direction के परपेंडिकुलर है 90 डिग्री, ठीक है। और जो wind generated oceanic surface currents हैं ये 20 से 40 डिग्री के आसपास का एंगल बना रही हैं, wind direction के पैरेलल नहीं है। सवाल ये उठता है कि जब सरफेस करंट्स विंड ने ही जनरेट करी हैं तो वो सरफेस करंट विंड के पैरेलल क्यों नहीं है? ये ऑब्जर्वेशन है, ठीक है। इसको एक्सप्लेन किसने किया? एकमान ने। एकमान ने इसको कैसे एक्सप्लेन किया? उन्होंने बोला कि एक, उससे पहले मैं आपको ये वेक्टर वाला बता देता हूँ कि जैसे अपनी ये एक wind direction है, ठीक है, और ये हमारा coriolis effect इसके परपेंडिकुलर काम करेगा बिल्कुल, ठीक है, और इसकी वजह से क्या होगा, जो रिजल्टेंट मूवमेंट होगा वह कैसा होगा इन दोनों के बीच में। जैसे आप बिल्कुल ऐसे समझो कि ये एक आपकी wind direction है, ये कोरियोलिस फोर्स इसके बिल्कुल परपेंडिकुलर काम कर रहा है, ठीक है, और इन दोनों की वजह से जो नेट मूवमेंट होगा वो क्या होगा, इन दोनों के बीच में होगा, ना तो wind direction के पैरेलल होगा ना जो कोरियोलिस फोर्स है उसके पैरेलल होगा, ये इन दोनों के बीच में होगा। समझ में आ रही है बात? तो यहाँ पे ये रिजल्टेंट जो वेक्टर निकल के आएगा, जो मूवमेंट आएगा, वो इन दोनों के बीच में होगा। अब एकमान ने बोला क्या, एकमान ने मॉडल क्या प्रपोज किया कि एक बैलेंस एग्जिस्ट करता है किसके किसके बीच में, frictional effect in the ocean and the Coriolis effect. अब आप बोलोगे कि सर coriolis effect तो ठीक है, समझ में आ रखा है, ये frictional effect in ocean कहाँ से आ गया, और अगर बैलेंस एग्जिस्ट करता है तो किस तरह से करता है, ये तो इन्होंने मॉडल दिया, ठीक है। तो सबसे पहले ये ध्यान में रखना, यहाँ से क्वेश्चन ऑलरेडी चार नंबर का नेट में पूछा जा चुका है कि ekman spiral या Ekman transport indicates balance between frictional force and Coriolis force, ठीक है, ये ध्यान में रखना। और प्रिसाइज लैंग्वेज में लिखेंगे तो ये आ जाएगा frictional effects in the ocean and the Coriolis effect experienced by the surface currents, ठीक है। सरफेस करंट क्यों एक्सपीरियंस करेंगे कोरियोलिस फोर्स, क्योंकि वो मूव कर रही है और हमारी अर्थ तो रोटेट कर रही है ना। अब रोटेटिंग अर्थ पे कोई ऑब्जेक्ट मूव करेगा तो उसके ऊपर क्या लगेगा, कोरियोलिस फोर्स लगेगा ही लगेगा, ठीक है। अब ये जो एकमान मॉडल इन्होंने प्रपोज किया है इसको अपन बोलते हैं सर्कुलेशन मॉडल, ठीक है। और इन्होंने डेवलप किसने किया, एकमान ने, और इसको अपन ekman spiral भी बोलते हैं। और ekman spiral क्यों बोलते हैं इसका अभी मैं आपको एक्सप्लेनेशन बताता हूँ। और this model explains the existence of a balance between frictional effects and the Coriolis effect, ठीक है। ये लाडले बात है मोटी मोटी। अब देखो यहाँ पे हो क्या रहा है एक्चुअल में, खेल क्या हो रहा है यहाँ पे, सब पहले इसको समझ लो।
ये मेरी wind direction है, आप ध्यान से समझना, ठीक है। ये मेरी wind direction है और wind direction के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में कौन लगेगा मेरा? Coriolis force. आप लेजर लाइट के मूवमेंट को देखते रहिए सिर्फ, ठीक है। ये विंड जो ग्रीन वाला जो पट्टी है ये मेरी wind direction है और इसके परपेंडिकुलर क्या है मेरा? Coriolis force. और इस कोरियोलिस फोर्स की वजह से क्या होगा कि ये जो विंड सरफेस करंट जनरेट करेगी, ये मैं ऑलरेडी बता चुका हूं कि surface currents, oceanic surface currents are generated by the wind, ठीक है, ये ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो ये जो विंड जो सरफेस करंट जनरेट करेगी उसका जो नेट मूवमेंट कैसा होगा? wind direction के परपेंडिकुलर, ठीक है, सॉरी परपेंडिकुलर नहीं, 45 डिग्री एंगल बनाते हुए, परपेंडिकुलर तो कोरियोलिस फोर्स है। एक, एक सेकंड इसको समझना कि ये मेरी wind direction है, इसके परपेंडिकुलर मेरा कोरियोलिस फोर्स लग रहा है और इस कोरियोलिस फोर्स और wind direction की वजह से हो क्या रहा है कि विंड की वजह से जो सरफेस करंट जनरेट हो रही है वो सरफेस जो विंड की डायरेक्शन है उससे 45 डिग्री का एंगल बनाते हुए मूव करेगी। मतलब the very first surface current generated by the wind will move in a direction making the angle of 45 degree to the wind direction. समझ में आ गया? और ये डिफ्लेक्शन किसकी वजह से आ रहा है? कोरियोलिस फोर्स की वजह से। अब मान लो कि ये मेरा एक सरफेस करंट जनरेट हो गया, तो ये तो टॉप लेयर है वाटर की, इसके नीचे पूरा कॉलम है वाटर का। तो अब क्या करेगा, जैसे ही यहाँ पे मेरा सरफेस वाटर मूव करना चालू करेगा तो इसके नीचे जो वाटर लाई कर रहा है, जो नीचे इसके वाटर होगा वो क्या करेगा, वो भी मोशन में आ जाएगा। क्यों? क्योंकि मूविंग वाटर बॉडी क्या करेगी, अपने वाटर मॉलिक्यूल, एक वाटर मॉलिक्यूल अपनी एनर्जी क्या करेगा, इमीडिएटली बीनीथ दी जो लेयर ऑफ वाटर है उसको ट्रांसफर करेगा। इसको यहाँ से समझो थोड़ा, जैसे ये मेरी wind direction थी, इसके परपेंडिकुलर मेरा कोरियोलिस फोर्स लगा, इसकी वजह से मेरा जो फर्स्ट सरफेस करंट जनरेट हुआ वो यूनिफॉर्म कंडीशंस की बात कर रहे हैं, आइडियल कंडीशन की बात कर रहे हैं, तो ये 45 डिग्री एंगल बनाते हुए जनरेट हो गया। अब ये जो वाटर मास जनरेट हुआ इसके नीचे जस्ट जो वाटर मास होगा उसको ये अपनी एनर्जी ट्रांसफर करेगा, तो वो ट्रांसफर करेगा तो वो क्या करेगा, मूवमेंट करेगा, लेकिन मूव करेगा तो जैसे ही मूवमेंट में आएगा कोरियोलिस फोर्स काम करेगा और इसको राइट हैंड साइड की तरफ डिफ्लेक्ट कर देगा। समझ में आ गई बात? फिर ये जो वाटर मास है ये अपनी एनर्जी इस अपने नीचे वाले वाटर को क्या करेगा, ट्रांसफर करेगा, और उसकी वजह से ये वाटर मास भी क्या होगा, मोशन में सेट हो जाएगा, लेकिन कोरियोलिस फोर्स की वजह से राइट हैंड साइड की तरफ डिफ्लेक्ट हो जाएगा। नदर्न हेमिस्फीयर की बात कर रहे हैं। फिर ये वाटर मास है, ये अपनी एनर्जी इससे अपने नीचे वाले वाटर मास को ट्रांसफर करेगा, वो मोशन में सेट होएगा और किधर डिफ्लेक्ट हो जाएगा, राइट हैंड साइड में। फिर ये वाटर मास है, ये अपनी एनर्जी, ये वाटर मास अपनी एनर्जी इसको देगा, ये मूवमेंट करेगा और कोरियोलिस फोर्स की वजह से राइट हैंड साइड की तरफ डिफ्लेक्ट होता चला जाएगा। समझ में आ रही है बात? इसकी वजह से हो क्या रहा है कि जो टॉप सरफेस थी मेरी मोशन में आई थी, ये मेरी wind direction है, इसके परपेंडिकुलर कोरियोलिस फोर्स लग रहा था, इसकी वजह से मेरी 45 डिग्री पे सरफेस करंट जनरेट हुई। ये सरफेस करंट जैसे जनरेट होगा तो ये अपनी कुछ एनर्जी अपने नीचे वाले वाटर मास को ट्रांसफर करेगा। ये नीचे वाला वाटर मास है वो मूवमेंट शो करेगा, लेकिन कोरियोलिस फोर्स की वजह से राइट हैंड साइड में डिफ्लेक्ट हो जाएगा। अब ये जो वाटर मास है ये अपने नीचे वाले वाटर मास को एनर्जी ट्रांसफर करेगा, वो फिर से कोरियोलिस फोर्स की वजह से राइट हैंड साइड में डिफ्लेक्ट हो जाएगा। फिर ये जो वाटर मास है ये अपनी एनर्जी इसको ट्रांसफर करेगा नीचे वाले को। ऐसे करते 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 एक ऐसी स्टेट आ जाएगी कि जो वाटर मास का मूवमेंट है वो just opposite to the wind direction हो जाएगा। मतलब जिस डायरेक्शन में विंड मेरी ब्लो कर रही थी उसके जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में मेरा वाटर मास है वो मूवमेंट करना चालू कर देगा। लेकिन यहाँ पे अपने को पता है ना कि एक वाटर मास जब मूव करेगा तो इसके नीचे वाला वाटर मास है वो क्या करेगा, उसको frictional फोर्स प्रोवाइड करवाएगा और फ्रिक्शन की वजह से एनर्जी कंज्यूम होती चली जाएगी। समझ में आ रही है? तो जैसे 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 डेप्थ बढ़ती चली जाएगी वैसे वैसे क्या होगी, वाटर मास जो मूवमेंट कर रहा है उसकी स्पीड कम होती चली जाएगी। समझ में आ रही है बात? स्पीड कम होती चली जाएगी और एंड ऑफ the day एक ऐसी डेप्थ आएगी जहां पे जाकर के वाटर है वो स्टैंडिंग स्टेगनेट स्टेट में आ जाएगा या स्टिल स्टेट में आ जाएगा, मतलब मूव नहीं करेगा। समझ में आ गई बात? अब इसको यहां से समझो, हुआ क्या था, ये मेरी wind direction है, इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में मेरा कोरियोलिस फोर्स काम कर रहा था, उसकी वजह से एक सरफेस करंट जो जनरेट हुआ वो wind direction से 45 डिग्री एंगल बनाते हुए मूव करना चालू किया। इसने अपनी एनर्जी अपने नीचे वाले वाटर मास को दी और वो वाटर मास मूव करना चालू किया, वैसे ही उस पर कोरियोलिस फोर्स लगा और उसने उसको राइट हैंड साइड में डिफ्लेक्ट कर दिया। फिर ये जैसे वाटर मास मूव करना चालू करेगा तो ये अपनी एनर्जी अपने नीचे वाले वाटर मास को ट्रांसफर करेगा, वो मूव जैसे करना चालू करेगा उसके ऊपर फिर से कोरियोलिस फोर्स काम करेगा और फिर से राइट हैंड साइड में उसको डिफ्लेक्ट कर देगा। फिर ये वाटर मास ऐसी प्रोसेस चलती रहेगी, चलती रहेगी, चलती रहेगी और end of the end of the day अपने को ऐसी स्टेट मिलेगी कि जब वाटर मास की डायरेक्शन है, मूवमेंट की जो डायरेक्शन है वो जो विंड की डायरेक्शन उसके बिल्कुल अपोजिट हो जाएगी। ठीक है, ये सारा का सारा फंडा है। और अल्टीमेटली जाकर के कहाँ पे रुक जाएगा, जैसे ये, ये वाटर का मूवमेंट है इस डायरेक्शन में और wind direction मेरी है, तो दोनों एक दूसरे के बिल्कुल क्या है, अपोजिट है। और जैसे जैसे डेप्थ बढ़ती जाएगी frictional फोर्स अब बढ़ता चला जाएगा और जो विंड एनर्जी इंपार्ट कर रही है वाटर मास को वो धीरे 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 कंज्यूम होते हुए क्या होगी, खत्म हो जाएगी और एक ऐसी डेप्थ आएगी जिसके बाद में वाटर मूवमेंट है वो खत्म हो जाएगा। ठीक है, और जहाँ पे ये वाटर मास का मूवमेंट है वो खत्म हो जाएगा, वो डेप्थ लगभग होती है 100 मीटर। लेकिन ये डिपेंड किसके ऊपर करेगी कि किस डेप्थ पे जाकर के वो रुक जाएगा, वो डिपेंड करेगा कि विंड की स्पीड कितनी है और लेटीट्यूड क्या है। लेटीट्यूड पे कैसे, क्योंकि कोरियोलिस फोर्स के मैग्नीट्यूड भी लेटीट्यूड पे डिपेंड कर रहा है। जैसे जैसे लेटीट्यूड बढ़ेगा कोरियोलिस फोर्स का जो डिफ्लेक्शन है वो बढ़ता चला जाएगा, उसका मैग्नीट्यूड है वो बढ़ता चला जाएगा। यहाँ से निचोड़ क्या है? निचोड़ ये है कि विंड से जनरेटेड जो सरफेस करंट्स होंगी उनके द्वारा जो नेट वाटर का मूवमेंट होगा उसको अपन बोलते हैं ekman transport, और वो ekman transport wind direction के परपेंडिकुलर होगा, मतलब 90 डिग्री पे होगा। और जो फर्स्ट सरफेस करंट जो जनरेट होगी वो 45 डिग्री एंगल बनाएगी, ठीक है। और एक पर्टिकुलर डेप्थ ऐसी आएगी जहाँ पे वाटर मूवमेंट खत्म हो जाएगा, बंद हो जाएगा, वो डेप्थ अप्रोक्सीमेटली 100 मीटर है, ठीक है। और ये जो लेंथ ऑफ एरो है ये बताती है सरफेस करंट्स की स्पीड, और ये जो डायरेक्शन है वो तो सिंपली बता रही है कि किस डायरेक्शन में वाटर है वो मूव कर रहा है। तो फैक्ट्स क्या क्या आ गए कि ekman transport जो है वो wind direction के परपेंडिकुलर होगा in ideal conditions. Ekman spiral model क्या एक्सप्लेन करता है? Frictional फोर्स और कोरियोलिस फोर्स के बीच का बैलेंस एग्जिस्टेंस, ठीक है। जो पहली सरफेस करंट जनरेट होगी वो विंड से 45 डिग्री एंगल बनाएगी, समझ में आ रही है बात। और एक ऐसी डेप्थ आएगी जहां पे विंड जनरेटेड सरफेस करंट है वो बिल्कुल विंड के अपोजिट डायरेक्शन में मूवमेंट करना शो कर देगी। ये कुछ बेसिक फैक्ट्स आ गए अपने पास में। यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्वेश्चन किस तरह के पूछे जाते हैं वो आपको quizz में मिल जाएंगे, ठीक है। I hope कि आपको ये सारा कुछ समझ में आ गया होगा। यहाँ देख सकते हैं कि wind direction के बिल्कुल परपेंडिकुलर ekman transport है, ये आइडियल कंडीशन है। लेकिन अपने को पता है कि अर्थ में आइडियल कंडीशन जैसी कुछ नहीं होती है, आदर्श स्थिति कुछ नहीं होती है, ठीक है। तो यहाँ पे होगा क्या कि जो अपन रियल ग्राउंड पे बात करेंगे तो ये जो सरफेस करंट, पहले सरफेस करंट जनरेट हो रही है ना, ये, ये वाली, ये 45 डिग्री एंगल जो बना रही है, ये रियल केस में लेस देन 45 डिग्री एंगल बनाएगी। ये क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा जा चुका है। दूसरा, ये जो ekman transport आइडियल कंडीशन में 90 डिग्री है wind direction के, वो लेस देन 90 डिग्री होगा, कितना? लगभग 70 डिग्री के आसपास। तीसरी रियल कंडीशन कि जो कोस्टल एरिया होता है ना, कोस्टल एरिया, कोस्टल क्या होता है, कोस्ट लाइन क्या होती है, कोस्ट क्या होता है, ये सब अपन कोस्टल ओशंस में पढ़ेंगे आने वाले लेक्चर में, ठीक है। वहाँ पे शैलो वाटर कंडीशंस होती हैं, स्मॉल वाटर बॉडीज होती हैं, तो उसमें क्या होगा कि स्मॉल स्केल पे वाटर जब मूव करेगा ना तो उसके ऊपर कोरियोलिस फोर्स ज़्यादा काम नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? ये मैं ऑलरेडी कोरियोलिस फोर्स की डेफिनेशन में बता चुका था कि large scale moving objects will experience this Coriolis effect. तो स्मॉल स्केल वाटर बॉडी में क्या होगा, एक तो डेप्थ ऑलरेडी बहुत कम है वहाँ पे, दूसरा क्या है कि मूवमेंट है वो बहुत लार्ज स्केल का नहीं है। क्यों? क्योंकि कॉन्टिनेंट के एडजेसेंट है और वो जल्दी खत्म हो जाएगा मूवमेंट। तो उसकी वजह से वहाँ पे जो सरफेस करंट जनरेट होंगी विंड से, वो ऑलमोस्ट विंड की डायरेक्शन में ही मूव करेंगी, parallel to the wind direction. तो ये कुछ फैक्ट्स हैं, जितना भी मैंने बोला है ये सारे के सारे लैंग्वेज की फॉर्म में लिखा हुआ है। वीडियो पॉज करके आप आराम से पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं, लिख सकते हैं, ठीक है। अपने नोट्स बनाते रहिए, कोई दिक्कत नहीं है। फिर यहाँ पे आप देख लीजिए आराम से, ये फैक्ट्स मैंने सारे बोल दिए हैं कि आइडियल कंडीशन में जो पहले सरफेस करंट जनरेट होगी वो 45 डिग्री एंगल बनाएगी wind direction के।
जो आपकी ओवरऑल मूवमेंट होगा वाटर का, इसको अपन ekman transport बोलते हैं, वो आइडियल कंडीशन में 90 डिग्री होगा, right hand side in northern hemisphere और left hand side in southern hemisphere. फिर अपन रियल ग्राउंड की बात करेंगे, आइडियल कंडीशंस को मारेंगे गोली और यहाँ पे देखेंगे तो अपने को जो पहली सरफेस करंट मिलेगी विंड जनरेटेड, वो विंड से लेस देन 45 डिग्री एंगल पे होगी। जो ekman transport होता है वो लेस देन 90 डिग्री होता है, अप्रोक्सीमेटली 70 डिग्री के आसपास। ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है। फिर कोस्टल एरिया में ये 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 सेलो नहीं है, ये S H A double L O W है, यहाँ पे करेक्शन कर लेना, ठीक है लाडले। सेलो कोस्टल रीजन में क्या होगा कि ट्रांसपोर्ट जो है वाटर का वो नियरली wind direction के पैरेलल होगा, ठीक है। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा गया है, ये क्वेश्चन पढ़ो, क्या है कि in the western boundary of the ocean the Ekman current induced by surface wind transports the water. अब यहाँ पे आप कंफ्यूज क्या हो गए, यहाँ पे आपको हेमिस्फीयर किसी भी तरीके से इन्होंने स्पेसिफाई नहीं किया है कि हम कौन से हेमिस्फीयर की बात करें, नदर्न हेमिस्फीयर की या सदर्न हेमिस्फीयर की। यहाँ पे देखो एक इन्होंने western boundary of the ocean, western boundary of the ocean का मतलब क्या है कि वेस्टर्न बाउंड्री करंट्स के बारे में ही वो मेनली बात कर रहा है, मेनली बात कर रहा है। अब एक चीज़ हमेशा ध्यान में रखना कि जब कभी भी क्वेश्चंस में इस तरह का स्पेसिफिकेशन नहीं हो हेमिस्फीयर को लेकर के, लेटीट्यूड्स को लेकर के, तब आपको हमेशा नॉर्मल कंडीशंस लेनी है। नॉर्मल कंडीशंस अपन किस में कंसिडर करते हैं, नदर्न हेमिस्फीयर में, ठीक है। तो यहाँ पे आप प्री एज्यूम करके चलोगे कि एग्जामिनर ने मान लिया है कि तुम्हें पता है कि मैं नदर्न हेमिस्फीयर की बात कर रहा हूँ। तो ये क्वेश्चन किसके बारे में बात कर रहा है, नदर्न हेमिस्फीयर में। नदर्न हेमिस्फीयर में अपने पास में दो सब ट्रॉपिकल गायर हैं, एक अटलांटिक, नॉर्थ अटलांटिक और एक आपका north Pacific. North Atlantic sub tropical gyre की जो वेस्टर्न बाउंड्री करंट है वो है गल्फ स्ट्रीम, और नॉर्थ पैसिफिक में जो है वो आपका है क्रूसियो करंट। दोनों ही वार्म करंट है, दोनों ही लो लेटीट्यूड से हाई लेटीट्यूड की तरफ जा रही हैं। अब लो लेटीट्यूड से हाई लेटीट्यूड की तरफ जा रही हैं तो कोरियोलिस फोर्स क्या करेगा, इसके राइट हैंड साइड में इसको डिफ्लेक्ट करेगा। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे क्या होगा, 90 degree towards the right of the wind direction, ठीक है। जो विंड की डायरेक्शन होगी उसके 90 डिग्री जो है वो आपका मूवमेंट हो जाएगा। ट्रांसपोर्ट की बात कर रहा है ये, सर्फ पहली सरफेस करंट की बात नहीं कर रहा है। इस ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, ठीक है, समझने के लिहाज से। यहाँ पे ekman transport की बात कर रहा है, ekman transport में जो पहली सरफेस करंट जनरेट होती है उसके बारे में बात नहीं कर रहा है, ठीक है। तो ट्रांसपोर्ट आपका 90 डिग्री में होगा और ये आइडियल कंडीशंस में बात कर रहा है, ठीक है। तो आपकी जो वेस्टर्न बाउंड्री करंट है वो लो लेटीट्यूड से हाई लेटीट्यूड की तरफ मूव करेगी, तो ये डायरेक्शन होगी उसकी, ठीक है। तो इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में आपका कोरियोलिस फोर्स ऐसे काम करेगा, ठीक है, इसके ऐसे काम करेगा और ये क्या करेगा, इसको नेट ट्रांसपोर्ट है वो विंड के 90 डिग्री एंगल पे राइट हैंड साइड में धकेल देगा। समझ में आ गई बात। यहाँ पे आपके quizz के क्वेश्चन है 10, अच्छे क्वेश्चन है, नेट के एग्जाम्स में इस लेवल के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। इस, इस लेवल के ऊपर नहीं जाएगा, ठीक है, ये आप मान के चलो। ये 10 क्वेश्चन है, इन 10 क्वेश्चन को सोल्व करो, कमेंट में आंसर बताओ। और ये स्पाइरल की क्यों बात कर रहे थे अपन, क्योंकि ये एक स्पायर जैसा है। स्पायर का मतलब समझते हो ना कि घूम जाता है पूरा का पूरा, इसलिए अपन इसको ekman spiral बोलते हैं, ठीक है। Ekman spiral और ekman transport में क्या डिफरेंस है? Ekman spiral पूरा का पूरा एक मॉडल है और उस मॉडल का जो नेट मूवमेंट है वो wind direction के 90 डिग्री एंगल है, ये उसका एक निचोड़ है जिसको अपन क्या बोलते हैं, ekman transport. आई होप कि ekman transport आपको अच्छे से समझ में आ गया हो। आने वाले video lectures में geostrophic currents, geostrophic circulation, Atlantic circulation, Indian Ocean circulation, Pacific Ocean circulation, El Nino La Nina, Indian Ocean, Indian monsoon, Indian Ocean dipole, ये कुछ बेसिक कंसेप्ट्स हैं अपने को समझने हैं। अपवेलिंग डाउनवेलिंग, उसमें ये सब चीज़ें काम आएंगी, तो इसको ढंग से समझ लेना, नहीं तो उसमें गोड़ मतोड़ हो जाएगी। गोड़, गोड़ मतोड़, ठीक ठीक है लाडले। पहली बार अगर चैनल यूट्यूब ये पे देख रहे हो तो सब्सक्राइब कर देना यार, शेयर कर देना अपने दोस्तों को, जूनियर्स को, सीनियर्स को, टीचर्स को, और ज्वाइन कर सकते हो यूट्यूब चैनल मेंबरशिप हमने दे रखी है, बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस पे, बहुत ही अमेजिंग पर्क्स हैं, बिल्कुल सिलेबस के हिसाब से आपकी सीक्वेंस टू सीक्वेंस लेक्चर चल रहे हैं नेट गेट जीएसआई और जेम के लिए, ठीक है। तो वो ज्वाइन करना चाहो तो कर सकते हो, बहुत से स्टूडेंट कर चुके हैं, ठीक है। तो आप भी करना चाहो तो कर सकते हो, फ़ायदा उठा सकते हो। और आज के वीडियो के लिए इतना ही है। Thank you so much for watching this video lecture and all the very best for your examinations.